ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। शिव पुराण की कथा कहती है कि भगवान का प्रसाद अगर पलंग पर जितने घंटे रखा रहता है, उतना दर्द, उतना दुख, उतना कष्ट, उतनी तकलीफ, उतनी बीमारी शरीर में आती है। शिव महापुराण की कथा कहती है कि भगवान का प्रसाद पलंग पर नहीं रखा जाता, जिस पर हम सोते हैं उस पर भगवान का प्रसाद कभी मत रखना, वो दुख देता है, बीमारी देता है, वो कष्ट देता है। जाने ऐसा क्यों? एक बार भृगु ऋषि ने माँ जगत जननी जगदम्बा की आराधना की थी और जगदम्बा ने भृगु ऋषि को एक माला दी थी और जब भृगु ऋषि उस माला को पहनकर चले तो बीच में ही दक्ष प्रजापति मिल गए और दक्ष प्रजापति ने उस माला को देखा जो भृगु ऋषि ने अपने गले में धारण कर रखी थी। तब दक्ष प्रजापति ने भृगु ऋषि से कहा, भृगु बाबा, ये माला जो आपने अपने गले में पहन रखी है इसे मुझे दे दो। और फिर भृगु ऋषि ने उस माला को दक्ष प्रजापति को दे दिया और जब दक्ष प्रजापति ने वो माला ले ली और जब दक्ष प्रजापति रात को सोने चले तो भृगु ऋषि से जो माला उन्होंने ली थी वो माला अपने पलंग पर रख दी और दक्ष प्रजापति सो गए। और जब भृगु ऋषि की माला जो माँ जगत जननी अंबिका ने भृगु ऋषि को प्रसाद रूप में दिया था उसको जब दक्ष ने पलंग पर रख दिया, तभी ये देखकर माँ जगत जननी को क्रोध आ गया और भृगु ऋषि को बुलाकर कहा कि मेरी दी हुई माला किसको दे दी आपने? तब भृगु ऋषि ने कहा, माँ दक्ष को। तब माता ने क्रोध में आकर कहा, इस दक्ष प्रजापति के घर मैं खुद जन्म लूँगी, इसका सिर भी मैं खुद कटवाऊंगी। और यही हुआ भी था। दक्ष प्रजापति ने यज्ञ रखा था, सिर भी कटा, बकरी का मुंह भी लगा। उसका कारण यही था कि दक्ष प्रजापति ने भगवान के प्रसाद का अपमान किया था। लेकिन जानते तो हम यही थे कि दक्ष प्रजापति का सिर शंकर जी का अपमान तिरस्कार करने की वजह से कटा हुआ था, पर इससे भी बड़ा कारण था कि उन्होंने माता रानी का प्रसाद अपने सोने यानी विश्राम करने वाले पलंग पर रख दिया था, उनका अपमान कर दिया था। इसलिए कहा भी जाता है कि सब भगवान का प्रसाद रखना, क्योंकि कहीं कोई तिरुपति बालाजी जाता है या किसी भी तीर्थ स्थल पर तो वो रात भर रुकता ही रुकता है, तो वो प्रसाद रख लेता है। पर शंकर भगवान के प्रसाद को चाहे वो बेलपत्र ही क्यों ना हो, उसको रात भर मत रखना, उसको रात होने से पहले आप खा लेना। और किसी भी प्रसाद को पलंग पर मत रखना, क्योंकि पलंग पर हम कभी-कभी खाना भी खा लेते हैं, कैसे भी आकर के गंदे संदे सो भी जाते हैं, लेट भी जाते हैं, गंदे पाँव गंदे कपड़े जैसे। इसलिए अगर जब हम भगवान का प्रसाद अपने पलंग पर रख देते हैं तो हमारे भगवान का तिरस्कार हो जाता है। इसलिए कभी भी किसी भी भगवान का प्रसाद पलंग पर नहीं रखना चाहिए।